मंदसौर जिले के गाँव भीलिया खेड़ी में लोन की किश्तें जमा नहीं करने पर घर में से पलंग सहित घर से बाहर निकालने पर 100 वर्षीय वृद्ध की सदमे में मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक मेंटोर फाइनेंस कंपनी जयपुर की शाखा मंदसौर के कर्मचारियों ने होम लोन की किश्तें बकाया होने पर पुलिस के साथ मिलकर तीन फरवरी को जिले के नाहरगढ़ थाना अंतर्गत भीलिया खेड़ी गाँव में राम मंदिर के पुजारी गोविंद दास बैरागी के घर का सामान बाहर निकाल दिया था। घर में उठ बैठ पाने में अक्षम पुजारी सौ वर्षीय रूपदास को भी निर्दयी लोन कर्मचारियों ने पलंग सहित घर के बाहर रख दिया था। इसके बाद पुजारी का परिवार और बुजुर्ग पिता बड़े भाई के खेत पर पशुओं के रहने की झोपड़ी में चले गए। घर से बाहर निकाले जाने के बाद गोविंद दास का परिवार और उनके पिता रूपदास सदमे में थे। रूपदास इसके बाद बीमार हो गए और 11 फरवरी को उनकी मौत हो गई। गोविंद दास ने वर्ष 2015 में Mentor home finance company Jaipur की शाखा से मकान गिरवी रखकर तीन लाख रुपए का लोन लिया था। लोन की रकम से दो बेटियों की शादी करना थी, वहीं बीमार पत्नी का इलाज भी करवाना था। लोन की रकम से गोविंद दास ने अपनी दोनों बेटियों की शादी कर दी, वहीं दो शादियाँ बाकी हैं।
एक तो दस दिन हो गए लो बैंक वाले को आने को और हमने मना भी किया उन लोगों को कि आप घर खाली मत करिए। उसके बावजूद भी उन्होंने नहीं माने और मेरे पिताजी को ज़बरदस्ती उन्होंने मतलब इस ढंग से क्रूर व्यवहार करके और बाहर निकाल दिया। मना करने के बावजूद कह रहे कि नहीं, तुम लोन भरोगे तो उसके बावजूद भले तुम कहीं पर भी जाओ। तो उससे प्रताड़ित हो गए हम भाई साहब के यहाँ आ गए और कुएँ पर रहने लगे। और मेरी अंधी बच्ची भी है जो उसको दिख भी नहीं पाता है, बड़ी परेशानी है और बड़ी परेशानी कारण हम यहाँ कुएँ पर रह रहे हैं और मेरे बड़े भाई साहब के यहाँ खेत पर। और मेरे पास ना कोई ज़मीन है, ना कोई जायदाद, कुछ नहीं हूँ, पहले सीताराम आदमी हूँ। और मेरे पिताजी अभी उन लोगों को लाए नहीं, दस दिन नहीं हुए घर खाली करने को, अभी गुजर गए हैं वो। और ये हालत देख लो आप, ये स्थिति है। चल बसे साहब, उन लोगों का यही कारण है कि उन्होंने टेंशन ली, उन्होंने ये कभी देखा नहीं था कि ये ऐसी स्थिति मेरे को भुगतनी पड़ेगी। मेरे होते हुए भी ये स्थिति हुई, इस वजह से उन्होंने टेंशन ली और उस टेंशन के वजह से मेरे पिताजी गुजर गए। और उन्होंने ज़बरदस्ती मतलब जो लोन जितना मैंने लिया उससे ज़्यादा उन्होंने मतलब दस लाख बारह लाख का बता रहे, इतना लोन मेरे से नहीं भरा जाता है। और फ़िलहाल में मैंने तीन लाख का लोन लिया, तीन लाख में से मैंने रसीदें भी मेरे पास है, जमा भी करवाई मैंने, और फर्जीवाड़ा से भी वो रसीदें उन्होंने दी नहीं मुझे।
पैसे भली ले गए मेरे से, पर रसीद मांगने पर उन्होंने कहा कि वो ऑफिस में आ जाना, हम आपको वहाँ दे देंगे। जब मैं वहाँ लेने के लिए गया कि उन्होंने कहा कि नहीं, हमने तुम्हारे मोबाइल पर डाल दी, जबकि मेरे पास मोबाइल सादा है, मैं कोई यहाँ वीडियो ये व्हाट्सएप वाला नहीं चलाता हूँ। तो कहा कि अब तुम उन्हों से ही लो, हमारा काम हम कर रहे हैं और हम तो पैसे लेके रहेंगे। अवैध वसूली कर रहे हैं। बड़ी गंभीर स्थिति यहाँ पर तो जो ढोरों का स्थान है वो उस स्थान पर रह रहे हैं हम तो, जहाँ पशुओं को बांधा जाता है।
जिनमें से एक बेटी दृष्टिहीन भी है। कंपनी ने लोन के बदले बीस हजार रुपए बीमा और पचास हजार रुपए अन्य खर्च भी काट लिए। लोन के बाद करीब दो लाख रुपए वे किश्त के साथ जमा कर चुके हैं, लेकिन फाइनेंस कंपनी उनसे आठ से दस लाख रुपए बकाया बता रही है, जिसको लेकर वे परेशान हुए और रुपए नहीं जमा करा पाने के कारण उनका घर इसी तरह बाहर फेंक दिया गया। अब घर के बुजुर्ग की सदमे से हुई मौत के बाद परिवार के लोग लोन कंपनी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। पीड़ित गोविंद दास और उनके चचेरे भाई घनश्याम दास ने क्या बताया, सुनिए।
इस कारण से, कोरोना काल के कारण से मैं किस्त न भर पाया, इस वजह से मैंने लोन लिया है और आधी मैंने किस्त जमा कर रखी है। वैसे ही
हम्म, कितना रुपया जमा आपके?
मैंने सर सत्तर हज़ार रुपये की मैंने किस्त जमा कर रखी है और जो गांव आए थे घर पर जो किस्त ले गए वो अलग है, मैंने छः महीना तक वो अलग भराई। सात हज़ार दो सौ अट्ठाईस की हर प्रतिमा किस्त मैंने जमा कराई, उसकी रसीद मेरे पास नहीं है।
अब तक कितना रुपया आप उनका भर चुके हैं? आपके
कम से कम दो लाख भर चुका हूँ सर मैं।
और वो कितना रुपया मांग रहे हैं?
वो मांग रहे आठ लाख।
लोन तीन लाख रुपये का।
लोग तीन, लोन तीन लाख का था और बीस हज़ार इन्होंने बीमा भी काटा है। पचास हज़ार मेरे जो सलाड बुक बंधक जो भी इन्होंने जो वहाँ कोर्ट में खर्चा लगा वो भी हमसे लिया।
वो एक तारीख के दिन साहब वहाँ ताला लगा था, जो साहब मेरे बा साहब साहब तनाव में थे, वो साहब यहाँ कुएँ पे आ गए। हम साहब हम हमारे बड़े भाई के यहाँ रहते हैं, उसने साहब ऐसा कभी देखा नहीं, उसने साहब पहली बार देखा साहब, जो उसको साहब तनाव में चले गए।
हम्म।
हम सब हम सब एक डोरों की झोंपड़ी है साहब, वहाँ पे रहते हैं हमारे बड़े भाई साहब के यहाँ पे, जो वो बा साहब चले गए साहब आठ दस दिन के सदमे में।
हम्म।
हाँ, वो बैंक वाले ने साहब अवैध रूप से साहब वसूली करने के लिए साहब ताला लगा दिया उनके।
हम्म।
उनने साहब कोशिश भी की कि साहब इतने पैसे क्या हुए सर, उसने साहब तीन लाख के लिए साहब बैंक वाला दस लाख बारह लाख रुपए बता रहे साहब। तो उनका कहना साहब ये है कि साहब जो जे भी है जो साहब कर्जा माफ़ हो जाए।
हम्म।
हाँ,
कितना रुपया वसूल रहे तीन लाख का?
तीन लाख का दस बारह लाख बोल रहे साहब बैंक वाले।
हम्म।
हाँ, उन्होंने साहब उन, उन्होंने कहा कि ये ये है तुम्हारे को बाहर निकलना पड़े, पैसे नहीं भरे तो तुम्हारे को बाहर जाना पड़े।
हम्म। हम्म।
हाँ,
कैसे बाहर निकाला, कैसे घर का सामान निकाला?
घर का सामान सब बाहर निकाल दिया था साहब उन्होंने, ये सब ठामड़ा ठिकरा तो के साहब बाहर निकाल दिए थे।
हम्म। हम्म, बाहर निकाला।
हाँ, बा, बा साहब को ही बाहर निकाल दिए थे साहब।
हम्म।
हाँ,
हम्म।
हम्म।
लगा चले।
अभी ताला लगा हुआ साहब।
हाँ हाँ। क्या चाहते हैं आप?
हम तो यही चाहते साहब कि ताला खुल जाए साहब, जो लोन है जो साहब उसमें राहत मिल जाए।
हम्म।